तो चलिए आज की इस बोड़ी में मैं आपको बताऊंगा कि मीस हो है पगर आप यूज करते हैं गई तो उसमें जो एक कैसे आप बैंक डिटाइल भर सकते हैं या फिर बैंक डिटाइल आप जो चेंज करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं जी हां तो चलिए वीडियो को करते ह शुरूब और चेंज हो पाता है या फिर नहीं तो हम लोग सबसे पहले गई यहां पर homepage पर जैसे हम आ जाते हैं तो homepage पर आने के बाद गई आपको देखिए यहां पर एक account का option देखने को मिलेगा तो account पर जैसे आप आ जाएंगे तो एक नीचे आपको आपको देखने को मिलेगा bank and upi details तो simply आपको उस पर कर देना क्लिक आप जैसे करते हैं क्लिक तो गई यहां पर देखिए bank detail अभी जो है verify हो चुका है और इसको अगर change करना तो change वाले option पर हम करते हैं क्लिक change करने के बाद गज़ देखिए आपके phone number पे OTP आएगा जो की verify करेगा तो चलिए हमने OTP डाल दिया है आपर 458097 458097 ओके तो यह चीज़ डालने के बाद verify हो चुका है अब यहां पर आप से नया account मांगेगा तो इस तरह से आप change करिए तो चलिए मैं अपना नया अकाउंट पहले भर देता हूं जैसे ही आपका सब कुछ भर जाता है यहां पर तो सब्मेट पर आपको कर देना क्लिक तो यहां पर लिखरा प्लीज कम बाइक लेटर तो अपड़ेट यूर बाइंग डिटेल और यहां पर यहां पर पेंडिंग रिफंड मार्जिन और रे कर सकते हैं इसी तरह से